नमस्कार साथियों, Pratibha Foundation के यूट्यूब चैनल पर आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग सेट नंबर पंद्रह करेंगे। जैसा कि सेट नंबर आप लोगों ने चौदह को प्यार दिया है, भरोसा है कि पंद्रह को भी देंगे। पूरा इत्मीनान से जो है आप लोग जिस हिसाब से आप पढ़ रहे हैं, हमें तो लग रहा है कि इस बार जो है सीट कहीं अलग नहीं जाएगा। सब लोग रख लेना है अपने कुपचे में। नहीं, चलिए हम लोग पढ़ाई के दौरान भी बातें करेंगे। शुरुआत पढ़ाई से कर लेते हैं, फिर बीच बीच में हम लोग बातें करेंगे, मोटिवेशन भी आपके बीच लगते रहेगा। नहीं, पहला सवाल है, निम्नलिखित में से भारी मशीनों के उपयोग के लिए स्नेहक कौन सा है? देख रहे हैं आप लोग, स्नेहक क्या होता है पहले बताइए। स्नेहक का मतलब होता है जिसमें फिसलन, क्या फिसलन की प्रकृति अधिक हो। क्या हो? मतलब जो चीज जिसपे फिसलन अधिक होगा वह स्नेहक है। आपको हम बता दें, स्नेहक के रूप में एग्जांपल बता देते हैं, ग्रीस ये भी एक स्नेहक है, तेल ये भी एक स्नेहक है। आपको बता दे मोबिल, मोबिल ये भी एक स्नेहक है। लेकिन यहाँ पूछ रहा है कि भारी मशीन में, कहा भारी मशीन में, तो भारी मशीन में स्नेहक के रूप में ग्रेफाइट का उपयोग करते हैं। इसका उपयोग करते हैं, ग्रेफाइट का उपयोग करते हैं। क्यों करते हैं ग्रेफाइट का उपयोग? क्योंकि ग्रेफाइट में कमजोर वान डर वाल्स होता है, कमजोर वान डर वाल्स, कमजोर वान डर वाल्स के वजह से इसमें फिसलन की प्रकृति सबसे अधिक होती है। इसलिए बड़ा बड़ा इंडस्ट्रीज जहां लगा हुआ होता है वहां हम लोग स्नेहक का उपयोग करते हैं और स्नेहक के रूप में ग्रेफाइट को लेते हैं भारी मशीन को चलाने में। आप लोग जब जाइएगा कोई कंपनी में काम करने, जब सरकारी नौकरी लग जाएगा, मान लीजिए इंजीनियर बन जाइएगा, तो जाइएगा बड़ा बड़ा कंपनी में काम करने, तो वहाँ आप लोग ऐसा ना कि मशीन में मोबिल डाल दीजिएगा, वहाँ ग्रेफाइट रहता है, आप लोग ग्रेफाइट डाल। और ये सवाल एग्जामिनेशन हॉल में पूछा हुआ है और पूछा जाता है, इसलिए हम आपके सामने प्रकट कर गए। और ऐसे भी बकवास क्वेश्चन हम कराते नहीं है। ये मेरी हमेशा से अपना प्रयास रहा है कि आपको जो भी सवाल दे वो ऑथेंटिक दे, या तो एग्जाम में पूछा हुआ और नहीं तो एग्जाम में पूछा जाएगा वो सवाल देंगे आप।
सवाल नंबर दूसरा देखिए, कितना मस्त क्वेश्चन है। खुली वायु में कुछ दिन छोड़ देने पर सिल्वर की वस्तु, किसका? सिल्वर मतलब एजी, काली हो जाती है। क्यों? चांदी भी करिया होता है क्या? तो अगर एजी को SO2 के साथ छोड़ दीजिएगा तो ये एजी टू एस बना लेगा और ऑक्सीजन को त्याग देगा। और ये ऑक्सीजन से अभिक्रिया करने के वजह से क्या हो जाता है, इसके वजह से जो है चांदी काला हो जाएगा। चांदी क्या होगा? काला हो जाएगा। अब देखिए चांदी का दो गो यहाँ हिस्सा है तो यहाँ दो लगा दीजिए, बात खत्म। तो इसका आंसर होगा सिल्वर सल्फेट, सल्फाइड। तो सिल्वर सल्फाइड इसका करेक्ट आंसर। ठीक है, बढ़े आगे, आ रहा है ना समझ में? तो दो सवाल जो था आपको थोड़ा सा जो है आसान मिला हो। ऐसा आसान तो सवाल हम लाते नहीं है, आपको लग रहा होगा कि आसान है। एग्जामिनेशन हॉल में जो सवाल सही हो जाता है वो आसान होता है, जो गलत हो जाता है वो भारी होता है, समझे? कंपटीशन के एग्जाम में ऑप्शन सबसे बड़ा चीज होता है, ऑप्शन। जो ऑप्शन को खेलना सीख गया ना वो कंपटीशन निकाल लेगा। मेन चीज है ऑप्शन, समझ रहे हैं आप? तो ऑप्शन से खेलना सीखिए, एलिमिनेशन मेथड, ऑप्शन को कैसे एलिमिनेट करेंगे। चार गो चीज दिया हुआ है, उसमें से एक सही है, ढूंढ के निकालना है, और सवाल आपके सामने ऊपर खड़ा रहता है और क्लू भी रहता है सवाल में। ऐसा कोई सवाल नहीं है जहाँ क्लू नहीं रहता है। लेकिन हम तो क्या है, अनपढ़, देखते तो है लेकिन मिलता नहीं, ढूंढत है पर मिलत नहीं, तो ढूंढते तो है मिलता नहीं। इसलिए हम लोग क्या है, एलिमिनेशन मेथड को सीखेंगे और एलिमिनेशन मेथड के माध्यम से टोटल 25 के 25 क्वेश्चन को हम लोग क्या करेंगे, चुटकियों में हल कर देंगे। चलिए सवाल नंबर तीन देखिए, सवाल तीन क्या है, ग्रहों की गति का संचालन कौन करता है? आप लोगों को पता है कि केपलर जो है ये अपना जो है ग्रहों के गति से संबंधित तीन नियम दिया था, तीन नियम। और आप लोग एक बात और लिख लीजिएगा, सौर मंडल के खोज, अच्छा खोज नहीं लिखिएगा, सौर मंडल के बारे में बताए थे, खोजे के थोड़े, सौर मंडल के बारे में बताए थे कोपरनिकस, पोलैंड के वैज्ञानिक थे। ये पूछा हुआ है कि कहाँ के वैज्ञानिक थे, पोलैंड।
अगर ऐसा बात है तो एक चीज आप लोग बताइए कि पोलैंड का राजधानी क्या है, कमेंट बॉक्स में छापिए आप लोग, तनका सा इधर उधर देख लीजिए। नहीं, चलिए, बादल या कोहरा किस कोलाइडी निकाय का उदाहरण है? तो बादल या कोहरा जो है ठोस गैस में परीक्षित कोलाइडी का उदाहरण है। अब आपका यह है कि आंसर सीधे सीधे बता देते, इसका डिस्कशन नहीं कराते हैं। तो हम आपको कह रहे हैं कि इस टाइप का सवाल आगे 18 नंबर क्वेश्चन में है, तो इसका जो है पोस्टमार्टम वहां करेंगे अच्छा से, और फिर आएंगे इस सवाल को देखेंगे, आपको आसानी से हल हो जाएगा, ठीक ना। चलिए, चार के बाद हम लोग पांच नंबर सवाल देखते हैं। बर्फ पानी पर क्यों तैरता है? आप लोग देखे होंगे बर्फ पानी पर तैरता है, क्यों तैरता है भाई? एक बात समझिए, एक चीज होता है घनत्व नाम का। घनत्व नाम का जो प्राणी है, ये जो होता है द्रव्यमान बटा आयतन के भागीदार होता है। द्रव्यमान का मात्रा केजी है तो हम लोग लिख सकते हैं केजी, आयतन का होता है मीटर क्यूब। इसका मतलब हम बोल सकते हैं केजी मीटर। यदि आप कहे कि नहीं इसका हम लोग सीजीएस में लिखेंगे तो आप लोग लिख सकते हैं ग्राम सेंटीमीटर क्यूब, इतना मतलब होता है। अब हम ये बात बता देते हैं, तीन बातें जो नोट कीजिएगा, यहां से कंसेप्ट निकल के आता है और यही कंसेप्ट से क्वेश्चन निकलेगा, समझे? तो क्वेश्चन जब आपके सामने आएगा तो आप लोग हताश नहीं होइए, पहले हमको रास्ता बनाने दीजिए, पहले हमको रास्ता तैयार करने दीजिए। जब रास्ता बन जाएगा ना तो क्वेश्चन तो गप गप लगेगा एग्जामिनेशन, गप गप। तो पहले रास्ता ना बनाने दीजिए हमको। तो देखिए, पहला हम क्या बोल रहे हैं आपको कि जिसका घनत्व कम रहेगा, जिसका घनत्व कम वह तैरेगा, वह क्या करेगा? तैरेगा। जिसका सघनता, जिसका जिसका सघनता कम वह तैरेगा। जिसका आयतन अधिक, जिसका आयतन अधिक वह तैरेगा। बस बस बस, यह तीन बात आपको याद रखना है। जिसका घनत्व कम वह तैरेगा, जिसका सघनता कम वह तैरेगा, चाहे जिसका आयतन अधिक वह तैरेगा। अब आइए इधर हम समझाते हैं। देखिए, आप जो देख रहे हैं यहाँ बर्फ जो है बर्फ, और यहाँ पानी देख रहे हैं ना, दो चीज है, बर्फ है और पानी है। तो बर्फ का जो घनत्व होता है ना, वो 0.931 ग्राम सेंटीमीटर होता है, ग्राम सेंटीमीटर एक घनत्व होता है इसका। और पानी का घनत्व 1.0 ग्राम सेंटीमीटर होता है। अब बताइए तो किसका कम है घनत्व? बर्फ का घनत्व कम है, चाहे कि ई एक है या ई एक से कम है, इसका मतलब बर्फे तैरेगा। कौन तैरेगा? बर्फे तैरेगा नहीं। इसका यह मतलब है कि बर्फ का घनत्व पानी से कम होता है इसलिए तैरेगा। अब यहाँ एक चीज समझिए जो लिखे है, ऐसे एक बात बताइए, जो होता है बर्फ का सघन माध्यम ही कम होता है और पानी का सघनता अधिक होता है। पानी का सघनता क्या होता है? अधिक होता है, ठीक है। और ये चीजें जो है आप लोग जो है अच्छा से नोट कर लीजिएगा, ये चीजें आपको लगेगा। आज क्या नहीं बढ़ रहा, ये चीज आपको लगेगा, ठीक है। इसको आप लोग नोट कीजिए। अब बताते हैं, देखिए आयतन अगर अधिक होगा तो घनत्व कम होगा, और हम बोले हैं कि जिसका घनत्व कम होगा वो तैरेगा, नहीं बताए हैं। हम क्या बोल रहे हैं कि आयतन जिसका कम होगा, सॉरी अधिक होगा, माफ कीजिएगा, आयतन जिसका अधिक होगा वो तैरेगा। तो अगर आयतन अधिक होगा तो घनत्व कम होगा, और घनत्व जिसका कम होगा वो तैरेगा। ये कंसेप्ट है, समझे। चलिए आगे हम बढ़े, आशा करते हैं कि इसको हम समझा पाए आपको सही से। पांच के बाद छह, अक्षय यानी नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत क्या। अच्छा, नवीकरणीय का क्या मतलब होता है जानते हैं? नवीकरणीय का मतलब होता है वह संसाधन जिसको एक बार हम प्रयोग कर लिए तो वो समाप्त हो जाएगा, लेकिन उसको हम दोबारा प्रयोग में नहीं लाएंगे।
इसमें से ऐसा कौन चीज है जिसको दोबारा प्रयोग में नहीं लाएँगे? अनवीकरणीय। नवीकरणीय देखिए कोयला एक बार समाप्त हो जाएगा ना तो समाप्त हो जाएगा, वो फिर नहीं मिलेगा। पेट्रोलियम एक बार समाप्त हो जाएगा ना तो समाप्त हो जाएगा, फिर नहीं मिलेगा। ये सब है अनवीकरणीय। अगर प्राकृतिक गैस एक बार खत्म हो गया ना तो फिर नहीं मिलेगा, लेकिन अगर सूर्य के प्रकाश खत्म हो जाता है तो फिर कल मिलेगा, फिर खत्म होगा, फिर मिलेगा, क्योंकि इसमें का जो प्रकाश है नाभिकीय संलयन विधि द्वारा, नाभिकीय संलयन विधि द्वारा ऊर्जा का निर्माण करता है, ऊर्जा का निर्माण करता है। तो ये तीनों जो है अनवीकरणीय है। बढ़ जाएँगे क्या? तो सवाल छह किए हम लोग और अच्छा अच्छा क्वेश्चन है, आपको लग रहा होगा कि आसान है, यही सा सवाल आपको Bihar police में पूछता है। Bihar police का लेवल जो है मॉडरेट टू लो है, लो टू मॉडरेट या मॉडरेट टू लो कहिए, बात बराबर है, वही है, पूरा हाई नहीं पूछता है, समझे। अभी दो चार दिन पहले हुआ था, 16 जुलाई को शायद, ए, क्या बोलते हैं उसको, मद्य निषेध दरोगा का एग्जाम एसआई का। आप लोग क्वेश्चन जाके यूट्यूब पर देखिए ना, कितना आसान आसान क्वेश्चन पूछे हुए हैं, एकदम सब प्रीवियस पूछे हुए था, टोटल प्रीवियस गिना दिया था एकदम, मजा नहीं आ रहा था एग्जामिनेशन हॉल, ठीक ना। तो साइंस का क्वेश्चन का लेवल एकदम गिरा दिया था। हिस्ट्री हिस्ट्री आप लोग पढ़िए अच्छा से, उस समय हो सकता है दिक्कत होगा, हमें नहीं पता आप लोग पढ़ते या नहीं पढ़ते हैं, लेकिन साइंस में दिक्कत नहीं होगा, हम आपको पूरा विश्वास दिलाते हैं, हम आपसे वादा करते हैं। हम फिर आएँगे चैनल पे, चैनल छोड़ के जा तो नहीं रहे हैं ना, एग्जाम हो जाने दीजिए, फिर चैनल पे हम रहेंगे डटे हुए। आप लोग कमेंट बॉक्स में जो बोलना होगा बोल दीजिएगा। गर्मी आई उस। चलिए सवाल नंबर सात, एक पारितंत्र में सभी हरे पौधे एवं नील हरित शैवाल जिसमें प्रकाश संश्लेषण की क्षमता होती है, ये उत्पादक के वर्ग में आएगा। देखिए साथी, एक बनाइए डायग्राम, हम इसको पहले भी समझाए हैं, फिर समझा देते एक बार। कहला कहिएगा कि पहले समझाए तो अभी काहे नहीं समझाइएगा, वो नहीं चलेगा।
चलिए हम समझाते हैं आपको। इसमें एक, दो, चार खल बने। इसमें रखिएगा उत्पादक, और उत्पादक के रूप में रखिएगा सारा हरा पौधा, हरा पौधा पेड़। इसमें रखिए प्राथमिक उपभोक्ता, इसमें रखिए द्वितीयक उपभोक्ता, इसमें रखिए तृतीयक उपभोक्ता, और इसमें रखिए चतुर्थ। अब कहोगे कि चतुर्थ तक होता है क्या? हम तो कहेंगे अनंत तक होता है। हम तो कहेंगे कि अनंत तक होता है। आप लोग किताब में तृतीयक तक देखे होंगे, हम चतुर्थ तक लिखा देते हैं। देखिए प्राथमिक उपभोक्ता जो होता है ना, वो सब शाकाहारी होता है। कौन होता है? शाकाहारी। आए क्या हो गया आयुष? ये क्या होता है? शाकाहारी। ये क्या करता है? सारा पेड़ पौधा को खाएगा। ये दूसरा जो है यह मांसाहारी, और तीसरा जो है यह अपघटक, और बाकी जो बच जाएगा सब चौथा में जाएगा। तो प्राथमिक उपभोक्ता जो है वो शाकाहारी होता है, तृतीयक उपभोक्ता मांसाहारी होता है, और बाकी जो बच गया वो अपघटक होता है, जैसे छोटा छोटा कीड़ा मकोड़ा। आप एक नदी में क्या कीजिए, छोटा सा लकड़ी का टुकड़ा फेंक दीजिए और दो साल के बाद ढूँढने जाइएगा तो नहीं मिलेगा। क्या हो गया जी? सारा अपघटक खा गया। चाहे आपके घर के आसपास में कोई जानवर मरता है तो आप लोग धरती के अंदर क्या करते हो? कुरद के रख देते हो। बहुत दिनों के बाद, छह महीना, एक साल, दो साल के बाद क्या होता है? वो गल के खत्म हो जाता है। तो उसको कौन खा जाता है? अपघटक। अपघटक जो है वो सर्वभक्षी में आता है, मतलब पेड़ पौधा को भी यही खाता है और मांस मछली जानवर को भी यही खाता है, जीव जंतु को भी यही खाता है। सर्वभक्षी में आता है। जैसे हम लोग हैं, हम लोग भी सर्वभक्षी में आते हैं, ठीक। तो इसका आंसर जो है, आप जानते हो कि उत्पादक जो है वो हरा पेड़ पौधा है, और हरा पेड़ पौधा प्रकाश संश्लेषण के द्वारा क्या करता है? खाना पकाता है।
प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से क्या करता है? खाना पकाता है। तो इसका आंसर आप लोगों को पता चला। और ऐसा ऐसा सवाल एग्जामिनेशन हॉल में पूछे जाते हैं, आप लोग ध्यान रखिएगा। अब बताइए कि सारा क्वेश्चन बड़का बड़का हम बता देंगे और एग्जामिनेशन हॉल में छोटका छोटका पूछेगा तो आप छोड़ के चलेगा, कहिएगा कि लीजिए। नहीं, ये कहावत है कि छोटी छोटी सुराग भी जो है कभी कभी पूरे समुद्र के अंदर नैया डुबा देता है। तो वैसा कोई सुराग भी मत छोड़िए जिससे आपका जो है टाइटेनिक डूब जाए। समझ रहे हैं आप? इतना भी चूक मत कीजिए अपने तैयारी में। इस बार टाइटेनिक को डूबने नहीं देना है। इस बार अगर भारत से चला है तो कनाडा पहुंचा कर रखेंगे। जा रहा था ना जी? कहाँ से कहाँ जा रहा था टाइटेनिक? आप लोग लिखिएगा था कमेंट बॉक्स में। 1912 में डूबा था ना। चलिए, दो अस्थियां आपस में एक दूसरे से किससे जुड़ी होती है? अस्थि का मतलब होता है बोन, अब बोन मतलब होता है हड्डी। क्या होता है? हड्डी। तो अगर हम हड्डी को हड्डी से जोड़ दे, हड्डी को हड्डी से जोड़े, उसको जोड़ेगा लिंगामेंट्स, यानी बोन बोन बी बी बराबर में L, B B L, bone bone ligaments. दूसरा है, देखिएगा आप लोग, एम बी टी मतलब मसल्स बोन, इसको जोड़ेगा टेंडन। इसको जोड़ेगा M B T, Mohammad bin Tughlaq नहीं समझिएगा इसको, इतिहास की चर्चा है, यहाँ साइंस हम पढ़ाने आए हुए हैं। एम बी टी मतलब मसल्स बोन को जोड़ेगा टेंडन, हिंदी में कटरा। तो यहाँ आइए और देखिए आंसर क्या होगा। अस्नायु हिंदी में बोलते हैं लिंगामेंट्स को, लिंगामेंट्स को अस्नायु बोलते हैं, अस्नायु, और कंडरा बोलते हैं टेंडन को। कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स बता देते हैं ताकि आपको कुछ जानकारी हो जाए। जैसे जो ब्लड है, ब्लड ये fluid like tissue, fluid like tissue या कार्टिलेज, ये भी फ्लूइड लाइक टिश्यू है।
कान में, नाक में, हड्डी में, ज्वाइंट पर, यहाँ ये सब पर कार्टिलेज पाया जाता है, जो इसको क्या करता है? मुड़ने में सहायता करता है। ये मुड़ रहा है आसानी से, मुड़ रहा है ना, ये मुड़ रहा है ना आसानी से, ये मुड़ रहा है ना आसानी से, सब में कार्टिलेज है, इसलिए आसानी से मुड़ रहा है। बढ़े आगे, जल के अणुओं की गति जब सघनात्मक पारगम्य झिल्ली द्वारा होता है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे परासरण कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? परासरण। आप लोग देखे होंगे कि रात में आप लोग जो है चना, बादाम, किशमिश फूलने के लिए रख देते होंगे पानी में, तो सुबह में मोटा के एकदम जो है वो तैयार रहता होगा। नहीं तो किस विधि द्वारा? परासरण विधि द्वारा। वो जो रात में चना रखते हैं और सुबह में फूल जाता है, बादाम रखते हैं फूल जाता है, किशमिश रखते हैं फूल जाता है, तो ये जो फूलता है वो परासरण विधि द्वारा फूलता है। अब आइए बात विसरण की कीजिएगा तो विसरण जो होता है उच्च क्षेत्र से निम्न क्षेत्र की ओर, उच्च से निम्न, उच्च से निम्न क्षेत्र की ओर बहता है। जैसे आप लोग देखे होंगे घर में अगरबत्ती जलाने के तो कॉर्नर पर जो गणेश जी होते हैं वहां टांग दिया जाता है, और वहां से महक जो है पूरे घर में फैल जाता है, वो विसरण विधि द्वारा। चार तला मकान पर मुर्गा बन रहा है और रोड पर मैं जो गाड़ी चला रहा है उसको आ हा हा ए कहीं मुर्गा बन रहा है। ये जब महकवा आपके सामने आ रहा है, साथ में आ रहा है, वो महक जो है उच्च से निम्न क्षेत्र की ओर आ रहा है, इससे ज्यादा आ रहा है। और वह नीचे एक तला पर बनाते और चार तला पर बैठा वाला को ज्यादा सूंघता तो सूंघ नजर नहीं आता, ठीक ना। तो हमेशा जो है विसरण प्रक्रिया में उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर बहता है। अगरबत्ती का महक, मसाला का महक, स्मेल, ये सब उच्च से निम्न की ओर आता है और विसरण विधि द्वारा। आगे बढ़े, चलिए दस, रैखिक संवेग के बदलने की दर को क्या कहते हैं? साथियों इस सवाल का आंसर जो मारेगा उसको एगो डेयरी मिल्क। आप लोग वीडियो पॉज कीजिए, रोकिए रोकिए वीडियो रोकिए। अब इस सवाल का आंसर बताइए, हम हट जाते हैं। बताइए कमेंट बॉक्स में ईमानदारी से बताइएगा कि आपने क्या मारा और सही था कि नहीं था। ये बहुत 190 फीट गहराई से निकाला हुआ क्वेश्चन है।
190 फीट गहराई से निकाला हुआ क्वेश्चन है, आसान नहीं है। पहला दाफे जिसके सामने आया उस सब जो है, अरे क्या पूछ लिया, कैसे होगा? जेकरा जे मन में आया सेकरा मार दिया। कोई के समझ में आघूर्ण तो आघूर्ण मार दिया, कोई के बल, कोई के जड़त्व आघूर्ण, जेकरा जे समझ में आया मारते चल गया, लेकिन मारा सब, अंदाजा लगाया। इसका करेक्ट आंसर क्या है हम आपको बताते हैं। रैखिक संवेग का जो मामला है वो न्यूटन के गति का दूसरा नियम में, न्यूटन सेकेंड लॉ में ही आता है, जिसमें बल का परिभाषा एफ बराबर में एम ए, इसका बल का। आप लोग लिख सकते हैं रैखिक संवेग, रैखिक संवेग, रैखिक संवेग उस पर कार्य कर रहे बल के समानुपाती होता है। क्या ये मतलब है कि इसका आंसर क्या होगा? बल। इसका आंसर क्या होगा? आया 190 फीट गहराई के अंदर का क्वेश्चन है बाबू साहेब। आप लोग तो समझते हैं कि ऐसी लिए आता होगा, ऐसी नहीं आ जाते हैं आपके बीच। हम अपना समय निकाल के लाते हैं और आते हैं, तो इतना आसान नहीं है। बोले ना है कि अपने समय को इतना कीमती बनाइए कि लोग मुलाकात करने के लिए लाइन में लगा रह जाए, उसको पहले परमिशन लेना पड़े, इतना कीमती बनाइए। जब बिल गेट्स को समय का पैसा मिल सकता है, जब नरेंद्र मोदी को समय का पैसा मिल सकता है, जब माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक को समय का पैसा मिल सकता है, तो आपकी समय का पैसा क्यों नहीं मिल सकता? आप अपनी समय को उतना कीमती तो बनाइए, उस लेवल तक पहुंचिए, समय का लोग पैसा देगा, समझे? चलिए, इसका आंसर बल होता, हम लोग लगा दिए है। अब आइए सवाल नंबर ग्यारह। पीने, अच्छा सवाल क्या है, तुम मत आओ रहा, कुछ नहीं करेंगे, हम मैनेज कर लेंगे। सवाल तंगा सा देख लेते हैं दूर से। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कठोर जल उपर्युक्त नहीं है। तो कठोर जल के बारे में हम एक बात आपको बता दें, कठोर जल में दो चीज, एक होता है कैल्शियम का क्लोराइड और दूसरा होता है मैग्नीशियम का सल्फेट।
कठोर जल, ये क्या करता है? कठोर जल साबुन के साथ आसानी से झाग नहीं बनाता है। और जब साबुन के साथ आसानी से झाग नहीं बनाएगा तो आप रगड़ रह जाइएगा, रगड़ते रह जाइएगा, झागे नहीं बनेगा। और जब झागे नहीं बनेगा तो फिर मोइल कैसे निकलेगा? नहीं ना निकलेगा जी। तो इसलिए हम आपको बता देते हैं कि कठोर जल में कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट होता है, जो साबुन को झाग नहीं बनाने देता है। इसका यह मतलब है कि साबुन पीने के पानी के लिए गलत, कठोर जल उपयुक्त नहीं है। हाँ, तो इसको हम पी भी नहीं सकते हैं। समुद्र के पानी हम लोग पीते हैं? नहीं पीते। तो ये बात सही है पीने के पानी के लिए, साबुन से कपड़े धोने के लिए ये भी सही है। एक बात और बता देते हैं, बॉयलर्स नाम का एक मशीन होता है, बॉयलर्स। तो इसमें जब कैल्शियम मैग्नीशियम का जो है फेन जाता है तो इसका नली बंद हो जाता है। इसमें क्या जाता है, इसका जब झाग जाता है, झाग, तो इसका क्या होगा, नली बंद हो जाएगा, नली बंद। और बाद में नली बंद हो जाएगा तो क्या करेगा, विस्फोट होकर फूट जाएगा या टूट जाएगा। विस्फोट होकर क्या करेगा, टूट जाएगा। ये भी सही है। फसल के सिंचाई के लिए ये भी सही है, क्योंकि अगर हम लोग फसल में, फसल में इसका उपयोग करेंगे कठोर जल का, तो जाइलम जो है उसका रास्ता रुक जाता है, जाइलम अवरोध हो जाता है। क्या हो जाता है, जाइलम अवरोध हो जाता है। इसका मतलब कि ये भी सही है। तो एक दो तीन चार, मतलब डी फोर डॉग, चारों सही है। क्या ऐसा समझ में आप लोगों को? तो जब भी इस प्रकार के क्वेश्चन आए आप लोगों के सामने, तो सबसे पहले क्वेश्चन को स्टडी कीजिए सही से, एकदम बेहतरीन क्वेश्चन है। और बिहार एसएससी का पूछा हुआ क्वेश्चन है 2017 या 16 में एग्जाम हुआ था उसमें। तो थोड़ा सा लेवल उठाया देते हैं बाद में, शुरुआत में रखे आराम आराम से नीचा नीचा वाला क्वेश्चन। हम देख रहे थे कि देखते हैं वीडियो छोड़ के भागता कौन कौन है। अब जो जो वीडियो छोड़ के भागा होगा उसको ये सब क्वेश्चन का दर्शन तो नहीं हुआ होगा। इसलिए हम आपसे कहते हैं कि पूरा वीडियो देखिए, क्योंकि कोई ठीक नहीं है कहाँ कैसनो क्वेश्चन डाला जाएगा, ठीक ना। ये मेरा अरेंजमेंट है, हम अपने हिसाब से खेलते और खिलाते भी है।
समझे? तो अच्छा अच्छा क्वेश्चन ना आज के सेट में लास्ट में रख दिए थे और आसान आसान क्वेश्चन पहले रख दिए थे ताकि देखते हैं वीडियो छोड़ के भागता कौन है। जब वीडियो छोड़ के भागेगा उसको हानि होगा, उसको ये सब चीजें का दर्शन नहीं होगा, मिलेगा ही नहीं। जाइए जाइए जिसको जाना है, नहीं पढ़ना नहीं पढ़ेगा क्या? अरे सब डॉक्टर इंजीनियर मास्टर थोड़े बन जाएगा, कुछ तो बचे जिस पर हम लोग राज करें। नहीं तो तैयार होइए, जाने दीजिए जो वीडियो छोड़ के गया है और जाके उधर देख रहा है बर्फ के पानी रगड़त बानी सैया हो अपना चीज पर, ये सब जाने दीजिए, उसको सुनने दीजिए कान में ईयरफोन लगा के, तो आप बर्फ का पानी रगड़वाने दीजिए। हम लोग पढ़ाई करते हैं और सिलेक्शन लेते हैं। माँ बाप का जो पसीना है उस पसीना का कीमत चुकाना है। ग्यारह के बाद आइए बारह पे। करे जारे में झील की सतह हिम स्थित तो हो जाती है, किंतु उसके तल में जल द्रव अवस्था में बना रहता है। मतलब समझाते हैं हम आपको। कह रहा है कि एक नदी है, ठंडा के मौसम में नदी के ऊपर का जो पानी है वो बर्फ बन गया और नीचे का पानी जस के तस चल ही रहा है, इसके अंदर का जीव जंतु जो तैर ही रहा है, जिंदे है, ऐसा कैसे? तो हम एक चीज बताते हैं, चार डिग्री सेल्सियस, चार डिग्री सेल्सियस पर जल का आयतन कम होता है और चार डिग्री सेल्सियस पर जल का घनत्व या सघनता अधिक होता है। अब चार डिग्री सेल्सियस पर सघनता अधिक होता है तो ऊपर का पानी जम जाएगा, नीचे का नहीं जमेगा, और जब नीचे का नहीं जमेगा तो मछली सब प्यार से तैरेगा। समझे? समझा पाए हम अच्छा से? चलिए, इसका यह मतलब है बर्फ उष्मा का कुचालक है, ऐसा कुछ बात नहीं है। झील की सतह और वायु का तापमान एक सा होने के कारण उष्मा की कोई हानि नहीं होती है, ये भी नहीं है। मतलब बड़का को ऑप्शन है तो ये आंसर सही होगा, ये कहाँ बात। पहले वाला एग्जामिनर नहीं है जो ऑप्शन नंबर सी में देले है, इनमें से दोनों तो हम लोग टिक कर देते थे, अब एग्जामिनर भी तेज हो गया है, इनमें से कोनो, इनमें से कोई नहीं। पहले आंसर ज्यादातर होता था, अब बहुत कम होता है। नया पैटर्न। फोन काट दो, चाहे बोलो कि अंकल आएंगे रात में, जाना है। चलिए, जल की सघनता जो है चार डिग्री सेल्सियस पर अधिकतम होती है, ये अपना करेक्ट आंसर है। प्लवान गीत, आ हा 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 बाबू, ये गलती टाइप हो। जीन, प्लवमान जीन यानी जंपिंग जीन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये किया था बारबरा मैक्लिंटॉक।
ग्रेगर जॉन मंडल जो है, ये क्या किया था? अनुवांशिकता का सिद्धांत दिया था। टी एच मॉर्गन जो है, ये आधुनिक अनुवांशिकता का सिद्धांत दिया था। आधुनिक और वाटसन क्रिक जो है जीवित कोशिका का सिद्धांत दिया था। जीवित कोशिका का सिद्धांत। सारे क्वेश्चन का पोस्टमार्टम ठीक ठाक हुआ? देखिए तो आप लोग संतुष्ट है ना आप लोग? बड़े आगे चलिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जब गोला माध्य स्थिति से गुजरता है तो त्वरण शून्य होता है। इसके बारे में हम आपको कुछ लिखा देते हैं, यहाँ से क्वेश्चन को समझना पड़ेगा क्योंकि ये ऐसे नहीं निकलेगा। आज के पूरे 20 क्वेश्चन में सबसे खतरनाक क्वेश्चन यही है। इसको निकालने के लिए आपको दो चीजें पढ़ना पड़ेगा जो हम आपको लिख देते हैं। जैसे कहेगा जब पेंडुलम माध्य स्थिति पे हो, माध्य स्थिति पर हो, जब माध्य स्थिति पर होगा ना तो चार पांच बात होगा। त्वरण शून्य होगा, त्वरण कितना होगा? शून्य। और जब त्वरण शून्य होगा तो गतिज ऊर्जा भी शून्य होगा। क्या ये मतलब है कि स्थितिज ऊर्जा अधिक होगा? रुक जाइएगा, रुक जाइएगा, गड़बड़ा रहा है। नहीं, स्थितिज ऊर्जा शून्य होगा। अगर त्वरण शून्य होगा तो स्थितिज ऊर्जा शून्य होगा और गतिज ऊर्जा और वेग अधिकतम होगा। देखिए तो ध्यान से, त्वरण क्या होगा? त्वरण शून्य होगा। स्थिति ऊर्जा क्या होगा? शून्य होगा। गतिज ऊर्जा मैक्सिमम होगा और वेग क्या होगा? मैक्सिमम। ये चार बातें होगा। यदि माध्य स्थिति में होगा पेंडुलम तब, क्या ये मतलब है कि अगर चरम स्थिति में होगा तब ठीक इसके उल्टा होगा। फिर से लिख देते हैं, यदि चरम स्थिति में होगा तो ये क्या होगा? इसका उल्टा होगा। आपको कहाँ लिख देता काम चल जाएगा, छोटा कर देते हैं थोड़ा सा। क्या आयुष ये छोटा हो जाएगा?
क्या ये मतलब है कि अगर पेंडुलम अगर पेंडुलम चरम स्थिति पर हो, चरम, तब क्या होगा? त्वरण मैक्सिमम होगा, त्वरण मैक्सिमम, स्थितिज ऊर्जा ये भी मैक्सिमम, प्रत्यायन बल ये भी मैक्सिमम, और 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 गतिज ऊर्जा और वेग शून्य। ठीक है, अब आइए, अब क्वेश्चन लगाइए, अब आप लोगों को क्वेश्चन लगेगा। बोल रहा है जब गोला माध्य स्थिति से गुजरता है तो त्वरण शून्य होता है, तो बात तो सही बोला है। जब माध्य स्थिति से गुजरेगा तो त्वरण शून्य होगा, तो सही तो बोला है। हर आवर्तन में गोलक दो बार किसी निर्दिष्ट वेग को चलता है, ये भी सही है। पहले एक बार जाएगा ऐसे, एक बार जाएगा और फिर एक बार आएगा। दोलन के दौरान जब गोला चरम स्थिति पर होता है तो उसका त्वरण शून्य होता है, गलत। देखिए ना, त्वरण मैक्सिमम होता है महाराज, आपको इसलिए तो पहले कंसेप्ट दे दिए हैं। हम क्या बोले थे शुरुआत में कि पहले रास्ता बनाने दीजिए, क्वेश्चन तो गप गप जाएगा, गप गप जाएगा, पहले रास्ता बनाने दीजिए हमको। कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट जब रास्ता बन जाएगा ना तो तनको रुकावट नहीं होगा, एकदम जाने दीजिए लहे लहे, समझे। इसका यह मतलब है कि सही है, यानी कि एक दो चार सही है, एक दो चार सही है, बाद बाकी सब गलत है। बढ़िया गया, इसको नोट कर लीजिएगा आप लोग। लिपिड्स क्या होता है? अरे भैया लिपिड्स एक वसा है। लिपिड्स क्या है? एक वसा है, और ये क्या करता है, इसमें लाइपेज एंजाइम होता है। क्या होता है? लाइपेज एंजाइम, और यह भोजन के पाचन में मदद करता है, भोजन के पाचन में मदद करता है। अच्छा, लाइपेज को साथ देता है पित्त अम्ल। हालांकि पित्त अम्ल में कोई एंजाइम नहीं होता, ये केवल सपोर्ट करता है। पित्त अम्ल में क्या होता है? एंजाइम नहीं होता है। इसलिए पित्त अम्ल क्या करता है? भोजन के पाचन में और उसके अवशोषण में मदद करता है।
उसमें एंजाइम नहीं होता है, लेकिन वो मदद करता है बेचारा। इसका यह मतलब है कि लाइपेज और पित्त अम्ल सही है तो एक दो सही है, बाद बाकी सब गलत है। तो ए वाला आंसर। पेप्सिन का क्या काम है? पेप्सिन क्या करता है? ये प्रोटीन को पेप्टोन में बदलता है। प्रोटीन को प्रोटीन को पचाता है, इतना ही लिख लीजिए ना। प्रोटीन को पचाता है पेप्सिन, ये एंजाइम है। पंद्रह के बाद सोलह, डॉक्टर द्वारा एनेस्थीसिया के रूप में प्रयोग की जाने वाली गैस है। तो एनेस्थीसिया के रूप में प्रयोग होता है नाइट्रस ऑक्साइड N2O। N2O को लाफिंग गैस भी कहते हैं, लाफिंग गैस या हैप्पी गैस इसको कहते हैं। ये क्या होता है, इसको सबसे पहले सिम्पसन, सिम्पसन नाम का वैज्ञानिक प्रयोग में लाया था, ठीक है। तो डॉक्टर द्वारा एनेस्थीसिया के रूप में नाइट्रस ऑक्साइड का उपयोग करते हैं और सिम्पसन नामक वैज्ञानिक सबसे पहले इसको लाया था। और यह एक लाफिंग गैस है, इसे हैप्पी गैस भी कहते हैं। बड़े चलिए, मोती प्राप्त करने के लिए संवर्धन किया जाता है। देखिए डेंटेलियम और ऑयस्टर, दो ऑप्शन तो पहले कट गया, एलिमिनेशन। अब बचा दो को, एगो कोरल और एगो प्राण यानी झींगा। तो मोती प्राप्त करने के लिए आपको प्राण यानी झींगा का संवर्धन करना होगा, क्योंकि कोरल में आंसर के रूप में जो है, कोरल में स्पष्ट नहीं किया है कि किस प्रकार का कोरल, ताकि प्राउन जो होता है प्राउन वो अलग-अलग प्रकार का होता है, इसलिए इसका आंसर हम लोग प्राण यानी कि झींगा देंगे, ठीक है। बढ़े आगे, सत्रह के बाद अठारह, चमगादड़ तथा पक्षी के पंख समजात अंग होते हैं। कैसा अंग होता है? समजात अंग। अब इसका भी देखिए कॉन्सेप्ट क्या है। और ये सवाल जो है सोलह जुलाई के मद्य निषेध के एसआई के एग्जाम में पूछा हुआ है, वहां से उठा के लाए। हम खुद बैठे थे एग्जाम में तो हमारा याद था, तो हम सोचे कि आप लोगों को भी बता देते। हाँ चलिए हम बताते हैं आपको कि दो प्रकार का होता है अंग, एक होता है समजात और एक होता है समरूप।
या समवृत्ति, समजात या इसमें क्या होगा, कोई भी जंतु है, जानवर है, पक्षी है, तो उसका उत्पत्ति क्या क्या उत्पत्ति ठीक ना और संरचना समान होगा। क्या होगा? समान होगा। और कार्य भिन्न भिन्न होगा। कार्य क्या होगा? भिन्न। समजात में उत्पत्ति और संरचना, उस अंग का उत्पत्ति और संरचना समान होगा, कार्य भिन्न भिन्न होगा। जैसे आप देखिए एग्जाम्पल में बता दे रहे हैं, मनुष्य का हाथ और कुत्ता के आगे का दूगो पैर, कुत्ता का अग्रपाद मतलब आगे वाला दूगो टांग, मनुष्य का हाथ और गाय के आगे का दूगो पैर, ये सब समजात अंग का उदाहरण है। और समरूप में क्या होगा? उत्पत्ति, उत्पत्ति और संरचना भिन्न भिन्न और कार्य समान। जैसे चमगादड़, चमगादड़ का पैर प्लस पक्षी का पंख, ये जो है इस समरूप का उदाहरण है। उसका कार्य समान है लेकिन संरचना अलग अलग है। तो आप लोग इसको नोट कर लीजिए, हम हट जाते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सबसे अच्छा ये रहेगा, और बाद में लिख लीजिएगा अच्छा से। और ये टॉपिक जो है यूट्यूब पर सर्च करके इसको क्लियर कर लीजिएगा, जहाँ से आपको मिले सोर्स, यहाँ से सवाल बनेंगे, डिट्टो बनेंगे, क्योंकि जब वहाँ छुआ है तो यहाँ भी छूने का कोशिश करेगा, क्योंकि उसी के सर्कल में आसपास में घूमेगा क्वेश्चन। क्योंकि बिहार रक्षा विभाग का सचिव चेंज हो गया तो जो नए सचिव आए हैं वो क्वेश्चन का लेवल ठीक ठाक रख रहे हैं अभी। क्योंकि उस दिन जो एग्जाम में बैठे थे उसमें दर्द बहुत कम उखड़ा हमरा सबके देह में। एग्जामिनेशन हॉल से बाहर जब निकले तो रिलैक्स महसूस करते, लग रहा था कि हाँ एग्जाम समझे। तो आप लोग भी जो है बेइम्तिहान मेहनत कीजिए और अपने अंदर संतुष्टि रखिए कि इस बार मेरा होना है।
बगल वाला क्या बोलता है, फलानमा क्या बोला, चिनलमा बोला, तानों के भट्टी में तपिए, लेकिन कोयला मत बनिए, सोना बनिए। तानों के भट्टी में तपा हुआ इंसान कोयला नहीं, सोना बनता है। तो मारने दीजिए उसको जितना ताना मारना है, उसका कैरेक्टर ही वही होगा। एकदम वो घटिया कैरेक्टर के इंसान होगा जो ताना मारा होगा तुमको, क्योंकि खुद बैठल है और तुम मेहनत कर रहे हो तब तुमको ताना मारता है। तो सोचने वाला बात है कि तू कितना बुर्बक होगा। मतलब मेहनत तो कर रहे हो, कुछ करने की कोशिश तुम कर रहे हो और वो ताना मार रहा है। अब पड़ोसी का तो नामे मत लो, ठीक ना, पड़ोसिया का तो नामे मत लो। एक बार सिलेक्शन लो ना, जब लाइन लगेगा दूरा पर कुटुम्ब के, तब पड़ोसिया के अंदर से करेजा फटेगा, बाप रे बाप, बेटी वाला से कहला पागल होली छोड़ा के चक्कर में, ये हाल हो जाता है, समझे। और तू भाव खाएगा, अच्छा अच्छा के सामने भाव खाएगा, नहीं करेंगे ब्याह हम, ये हाल है। बढ़े आगे चलिए, निम्न में से कौन से पादप युग में उभयलिंगी पुष्प है? तो ये है गुड़हल और सरसों, गुड़हल और सरसों। उन्नीस के बाद आइए सबसे लास्ट क्वेश्चन बीस पे। दूध उदाहरण है किसका? दूध उदाहरण है, यहाँ ऑप्शन नहीं है, पायस का। ऑप्शन में लिख लीजिए पायस, एक काटिए, इसको काटिए पायस लिखिए। क्या आंसर होगा? पायस। अब हम आपको बता दें दर्भ, दर्भ में दर्भ बनाएंगे तो पायस बनेगा। तो एग्जाम्पल में आपको बता देते हैं दूध, क्या दूध हो गया, हाँ तो और क्या करोगे? जाओ। आज का डिस्कशन यही छोड़ते हैं, बहुत गर्मी है, पूरा भीग गया अंदर से हम। चलिए तो आज आप लोगों के लिए क्वेश्चन बीस तक कंप्लीट किए। बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग पूरा वीडियो देखते हैं, और आप लोगों से एक आशा है छोटा सा कि आप लोग वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, क्योंकि एक लाइक से मेरा एनर्जी दुगना बढ़ता है और, और हम मेहनत करेंगे।
आप बड़ाई कीजिए, क्योंकि हम उसका भूखे हैं। बोले नहीं, हम मोहब्बत के बहुत भूखे हैं, हम प्यार के बहुत भूखे हैं। आपका एक लाइक ये साबित कर देगा कि आप हमसे प्यार करते हैं। एक लाइक कीजिए, कमेंट्स में बताइए कि सेशन कैसा लगता है और किस लेवल का क्वेश्चन और आपको जरूरत है और किस टॉपिक से क्वेश्चन छूट रहा है। आपका कमेंट्स मेरा उत्तरदायी होगा और सराखों पर होगा। दोनों भाई इस बार मिल के मेहनत करेंगे, अपने भी गुलची लगेगी और आपकी भी लगेगी। नहीं, और नहीं लगेगी तो मेला में दोनों आदमी भूजा के दुकान खोलेंगे। गोलगप्पा का ठीक रहेगा, काहे कि मोहिता बड़ा अच्छा अच्छा आइटम आता है। ठीक, मुंह खोला मुंह में डाल दी। चलिए तो मिलेंगे कल, थोड़ा शाम को गर्मी लग रहा है बहुत ज़्यादा। बहुत बहुत धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक। आप लोग तैयारी में ऐसे जुटे रहिए, हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि इस बार जो है आपका नैया पार लगने वाला है। भरोसा रखिए, चैनल पर आते रहिए, विजिट करते रहिए, चैनल को प्यार दीजिए, मेरे पूरे टीम को प्यार दीजिए, क्योंकि हम लोग प्यार के बहुत भूखे इंसान हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, लव you all.